हेलो दोस्तों, मैं शिवमंगल अपने YouTube channel S M K vertex careers में आप लोगों का स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों को भारतीय संविधान के टॉप 40 क्वेश्चन कराने जा रहा हूं, जो कि प्रत्येक प्रश्न की व्याख्या सहित दी गई है, जो हर एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। इसका पार्ट फाइव है और पार्ट वन से लेकर चार तक आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो जो लोग चैनल पर नए हो वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए देर न करते हुए चलते हैं पहले प्रश्न की तरफ। तो पहला प्रश्न है आपका, भारतीय संविधान का या संविधान का कौन सा भाग नागरिकता से संबंधित है? भाग दो, भाग तीन, भाग चार, भाग पाँच। तो कौन इसमें सही होगा? इसका सही आंसर क्या होगा? नागरिक नागरिकता से संबंधित। इसका सही आंसर क्या होगा आपका? ए, भाग दो में। भाग दो में भारतीय संविधान के भाग दो के अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक नागरिकता का उल्लेख किया गया है। नागरिकता लोकतंत्रात्मक राज्य व्यवस्था के अपरिहार्य सिद्धांत को कानूनी स्वरूप प्रदान करती है। चलिए सेकंड क्वेश्चन, भारतीय संविधान निम्न में से कौन सी नागरिकता प्रदान करता है? दोहरी नागरिकता, एकल नागरिकता, उपरोक्त दोनों, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा एकल नागरिकता। भारतीय संविधान कौन सी नागरिकता प्रदान करती है? एकल नागरिकता। चलिए इसकी व्याख्या देखते हैं। भारतीय संविधान एकल नागरिकता का प्रावधान करता है। भारतीय संविधान में एकल नागरिकता का उपबंध ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है। सब जम्मू कश्मीर भारत का एकमात्र राज्य है जिसके लिए नागरिकों को दोहरी नागरिकता प्राप्त है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। भारतीय संविधान नागरिकता प्रदान करता है जन्म के आधार पर, निवास के आधार पर, देशीकरण के आधार पर, उपर्युक्त सभी के आधार पर। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा आपका उपर्युक्त सभी के आधार पर। जन्म के आधार पर भी आप नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं, निवास के आधार पर भी नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं और देशीकरण के आधार पर भी नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए इसका सही आंसर क्या होगा? डी नंबर, उपर्युक्त सभी। चलिए व्याख्या देखते हैं।
भारतीय संविधान के अनुच्छेद 11 के अनुसार संसद को नागरिकता के संबंध में विधि बनाने की शक्ति प्रदान की गई है, जिसके अंतर्गत संसद द्वारा भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955 पारित किया गया। इस अधिनियम में वर्ष उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ बानवे, दो हज़ार तीन, दो हज़ार पाँच और 2015 में संशोधन किया गया। वर्तमान में भारतीय नागरिकता पाँच प्रकार से प्राप्त की जा सकती है: जन्म से, वंशानुगत, पंजीकरण, देशीकरण और विदेशी भूमि के अधिग्रहण के आधार पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश में दोहरी नागरिकता के का सिद्धांत स्वीकार किया गया है? किस देश में दोहरी नागरिकता का सिद्धांत स्वीकार किया गया है? भारत, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, संयुक्त राज्य अमेरिका। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा आपका संयुक्त राज्य अमेरिका। चलिए व्याख्या देखते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका में दोहरी नागरिकता का सिद्धांत स्वीकार किया गया है। अमेरिका में शासन व्यवस्था का स्वरूप संघीय है, जिसके अंतर्गत केंद्र एवं प्रांतों की सरकारों के मध्य शक्तियों का स्पष्ट विभाजन किया गया है तथा केंद्र एवं प्रांतों के द्वारा लोगों को अलग-अलग नागरिकता प्रदान की गई है। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। निम्न में से किस स्थिति में भारतीय किसी भारतीय नागरिक की नागरिकता समाप्त हो सकती है? परित्याग करने पर, पर्यावसन करने पर, वंचित किए जाने पर या उपरोक्त सभी से। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा आपका उपरोक्त सभी से। चलिए व्याख्या देखते हैं। किसी भारतीय नागरिक किसी भारतीय नागरिक की नागरिकता तीन प्रकार से समाप्त हो सकती है। पहला, किसी अन्य देश की नागरिकता ग्रहण करने पर। दूसरा, नागरिकता का परित्याग करने पर तथा तीसरा, सरकार द्वारा नागरिकता से वंचित करने पर। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। संविधान के 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत किए जाने के साथ संविधान के कौन से प्रावधान तुरंत लागू कर दिए गए? नागरिकता का प्रावधान, चुनाव संबंधी प्रावधान, अंतरिम संसद संबंधी प्रावधान, उपरोक्त सभी प्रावधान। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा उपरोक्त सभी प्रावधान। चलिए, भारतीय संविधान की उद्देशिका में भारतीय संविधान की उद्देशिका में उल्लेख किया गया है कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत के लोगों ने संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्म आत्मार्पित किया। इस दिन नागरिकता, चुनाव अंतरिम संसद, अस्थायी और संक्रमणकालीन आदि उपबंधों को लागू कर दिया गया, जबकि संविधान का शेष उपबंध 26 जनवरी 1950 को प्रभावी हुए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस भाग में नागरिकों के मौलिक अधिकारों का उल्लेख किया गया है? मौलिक अधिकारों का भाग चार, भाग पाँच, भाग दो, भाग तीन। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर, इसका सही आंसर होगा आपका भाग तीन। चलिए, भारतीय संविधान के भाग तीन के अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक मौलिक अधिकारों का उल्लेख किया गया है। मौलिक अधिकारों का प्रावधान अमेरिकी संविधान से लिया गया है, जो अमेरिका के अधिकार पत्र के समान है। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा मूल अधिकार भारतीय संविधान में नागरिकों को प्रदान नहीं किया गया है? देश के किसी भी भाग में बसने का अधिकार, लिंग समानता का अधिकार, सूचना का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार। इसका सही आंसर क्या होगा? पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा मूल अधिकार भारतीय संविधान में नागरिकों को नहीं प्रदान किया गया है? नहीं प्रदान किया गया है तो कौन सा अधिकार प्रदान नहीं किया गया है इसमें से? इसका सही आंसर क्या होगा? सूचना का अधिकार। चलिए व्याख्या देखते हैं। सूचना का अधिकार मूल अधिकार के रूप में भारतीय संविधान में नागरिकों को प्रदान नहीं किया गया है। यह एक विधिक अधिकार है जिसे सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के अंतर्गत नागरिकों को प्रदान किया गया है। चलिए, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में समता के अधिकार का प्रावधान है? समता का अधिकार कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद चौदह, अनुच्छेद उन्नीस, अनुच्छेद बीस, अनुच्छेद इक्कीस। इसका सही आंसर क्या होगा? समता का अधिकार अनुच्छेद चौदह में। चलिए व्याख्या देखते हैं। भारतीय संविधान के भाग तीन में निहित मौलिक अधिकारों के अंतर्गत समानता के अधिकार का उल्लेख अनुच्छेद चौदह से अठारह तक किया गया है। अनुच्छेद चौदह के अनुसार राज्य नागरिकों को विधि के समक्ष समता से या विधियों के समान संरक्षण से वंचित नहीं करेगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है? अनुच्छेद चौदह, अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद सोलह, अनुच्छेद सत्रह। इसका सही आंसर क्या होगा? अस्पृश्यता का अंत भी बोलते हैं, तो इसका सही आंसर क्या होगा? अनुच्छेद सत्रह। चलिए व्याख्या देखते हैं।
भारतीय संविधान के अनुच्छेद सत्रह में अस्पृश्यता का उन्मूलन का प्रावधान किया गया है। अस्पृश्यता के प्रयोग एवं उसे बढ़ावा देने या उससे संबंधित विवादों के कारण उत्पन्न किसी भी प्रकार की निर्योग्यता को दंडित करने के उद्देश्य से संसद द्वारा अस्पृश्यता यानी अपराध अधिनियम 1955 पारित किया गया है। वर्ष 1976 में इससे वर्ष 1976 में इसमें संशोधन करके इसका नाम नागरिक अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 कर दिया गया। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? कौन सा सुमेलित नहीं है? अनुच्छेद चौदह विधि के समक्ष समता, अनुच्छेद सोलह अवसर की समानता, अनुच्छेद सत्रह उपाधियों का अंत, अनुच्छेद अठारह सैन्य उपाधियों की अनुमति। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद सत्रह। ये आपका उपाधियों का अंत गलत है। इसमें अभी मैंने बताया अनुच्छेद सत्रह में क्या दिया गया है? अस्पृश्यता का अंत या अस्पृश्यता का उन्मूलन। चलिए व्याख्या देखते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद सत्रह में अस्पृश्यता का अंत का प्रावधान किया गया है, जबकि अनुच्छेद अठारह में उपाधियों का अंत का उपबंध किया गया है। यह अनुच्छेद राज्य के राज्य को सैन्य एवं अकादमिक क्षेत्रों को छोड़कर किसी भी अन्य प्रकार की उपाधि प्रदान किए जाने से प्रतिबंधित करता है। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त एक मौलिक अधिकार नहीं है? प्रदत्त एक मौलिक अधिकार नहीं है। इसमें इनमें से कौन सा एक है जो मौलिक अधिकार नहीं है? समता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, संपत्ति का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा आपका संपत्ति का अधिकार। संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकार से निकाल दिया गया है। इसकी व्याख्या है चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा संपत्ति के अधिकार से संबंधित मौलिक अधिकारों अनुच्छेद उन्नीस एक च एवं अनुच्छेद इकतीस को सूची से हटा दिया गया तथा वर्तमान में अनुच्छेद तीन सौ क के अंतर्गत इसे विधिक अधिकार बना दिया गया है। विधिक अधिकार मतलब कानूनी अधिकार। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रेस की स्वतंत्रता किस अधिकार में निहित है? विधियों के समान संरक्षण, भाषण की स्वतंत्रता, संघ बनाने की स्वतंत्रता या कार्य और सामग्री की सुरक्षा। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा आपका भाषण की स्वतंत्रता। प्रेस की स्वतंत्रता किस अधिकार में निहित है? भाषण की स्वतंत्रता में।
चलिए इसकी व्याख्या देखते हैं। इसकी व्याख्या है, भारतीय संविधान में स्पष्ट रूप से प्रेस की स्वतंत्रता का उल्लेख नहीं है, लेकिन साकल पेपर मिल्स बनाम भारत संघ मामले उन्नीस सौ इकसठ में उच्चतम न्यायालय ने स्पष्ट किया कि अनुच्छेद उन्नीस एक क में प्रदत्त वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में ही प्रेस की स्वतंत्रता निहित है और प्रेस को साधारण नागरिकों से अलग विशिष्ट अधिकार प्राप्त नहीं है। अतः प्रेस की स्वतंत्रता संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक क के अंतर्गत ही शामिल है। चलिए अगले क्वेश्चन तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, भारतीय संविधान का अनुच्छेद उन्नीस प्रदान करता है, यानी उन्नीस में क्या दिया गया है? भारतीय संविधान का अनुच्छेद उन्नीस छह प्रकार की स्वतंत्रताओं को, सात प्रकार की स्वतंत्रताओं को, आठ प्रकार की स्वतंत्रताओं को, नौ प्रकार की स्वतंत्रताओं को। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा आपका छह प्रकार की स्वतंत्रताओं को, यानी ऑप्शन ए सही आंसर होगा इसका। व्याख्या देखते हैं। भारतीय संविधान का अनुच्छेद उन्नीस नागरिकों को कुल छह प्रकार की स्वतंत्रता प्रदान करता है। अभिव्यक्ति, सम्मेलन करने, संघ बनाने, अबाध संचरण, निवास एवं व्यापार। चलिए अगले क्वेश्चन तरफ चलते हैं। किसी अपराध के अभियुक्त को स्वयं अपने विरुद्ध गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में यह प्रावधान दिया गया है? अनुच्छेद बीस तीन, अनुच्छेद इक्कीस, अनुच्छेद बाईस, अनुच्छेद चौहत्तर। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा आपका अनुच्छेद बीस के तीन में दिया गया है। चलिए व्याख्या देखते हैं। संविधान में मौलिक अधिकारों के अंतर्गत अनुच्छेद बीस के तीन में यह प्रावधान किया गया है कि किसी अपराध के लिए अभियुक्त व्यक्ति को स्वयं के विरुद्ध गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा, जबकि अनुच्छेद इक्कीस में प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के अधिकार प्रदान किया गया है। अनुच्छेद बाईस के अंतर्गत कुछ देशों, देशाओं, दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण का प्रावधान है। चलिए अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अनुसार जीवन का अधिकार एक क्या है? राजनीतिक अधिकार है, आर्थिक अधिकार है, मौलिक अधिकार है, धार्मिक अधिकार है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा जीवन का अधिकार। तो इसका सही आंसर क्या होगा आपका? मौलिक अधिकार है। भारतीय संविधान के अनुसार जीवन का अधिकार एक मौलिक अधिकार है। चलिए व्याख्या देखते हैं।
जीवन का अधिकार अनुच्छेद 21 के अंतर्गत भारतीय संविधान में एक मौलिक अधिकार है। उच्चतम न्यायालय ने अनुच्छेद 21 के व्यापक व्याख्या करते हुए स्थायी आवास, निजता का अधिकार आदि को भी जीवन के अधिकार के रूप में मौलिक अधिकार माना है। चलिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, छः से चौदह वर्ष की आयु के सभी बच्चों, शिशुओं को शिक्षा का अधिकार राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में सम्मिलित है, मूल अधिकार है, संवैधानिक अधिकार है या उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा छः से चौदह वर्ष की आयु के सभी बच्चों को शिक्षा का अधिकार एक मूल अधिकार है। चलिए व्याख्या है इसकी। संविधान के अनुच्छेद 21 क के अंतर्गत छः से चौदह वर्ष की आयु के सभी बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का मौलिक अधिकार प्राप्त है। यह मौलिक अधिकार संसद द्वारा छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा संविधान में शामिल किया गया है। इस लक्ष्य की प्राप्ति हेतु संसद द्वारा शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 पारित किया गया, जो 1 अप्रैल 2010 से प्रभावी हुआ, यानी लागू हुआ। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। मूल अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बालकों के नियोजन से प्रत्यक्ष रूप से संबंधित है? अनुच्छेद 19, अनुच्छेद 17, अनुच्छेद 23, अनुच्छेद 24। क्या पूछा है? बालकों के नियोजन, बालकों के नियोजन से प्रत्यक्ष रूप से कौन सा संबंधित है? इसका सही आंसर, इसका सही आंसर होगा आपका अनुच्छेद 24। चलिए व्याख्या देखते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 24 बालकों के नियोजन के प्रतिषेध का उपबंध है। इसके अनुसार 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों को कारखानों, खानों या अन्य किसी जोखिम युक्त कार्यों में शामिल नहीं किया जा सकता है। 2 जून 2017 को बाल श्रम यानी निषेध एवं विनियमन संशोधन अधिनियम 2017 के अनुसार 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों को बच्चों के नियोजन पर पूर्ण प्रतिबंध लगाया लगाया गया है, जबकि 14 से 18 वर्ष के किशोरों को खतरनाक व्यवसायों के नियोजन पर पूर्ण प्रतिबंध है। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, किसी धर्म विशेष के संवर्धन के लिए करों के भुगतान की अनिवार्यता से मुक्ति की गारंटी दी गई है। अनुच्छेद 25 द्वारा, अनुच्छेद 26 द्वारा, अनुच्छेद 27 द्वारा, अनुच्छेद 28 द्वारा। इसका सही आंसर क्या होगा?
इसका सही आंसर होगा अनुच्छेद 27 द्वारा। किसी धर्म विशेष के संवर्धन के लिए करों के भुगतान की अनिवार्यता से मुक्ति की गारंटी किस अनुच्छेद में दी गई है? अनुच्छेद 27 द्वारा। चलिए व्याख्या देखते हैं। संविधान के अनुच्छेद 27 के अंतर्गत ऐसे किसी ऐसे कर को व्यक्ति को देने के लिए बाध्य नहीं करेगा जो किसी धर्म या धार्मिक संप्रदाय की उन्नति में खर्च किया जाना हो, किंतु राज्य कोई भी धार्मिक सुविधा देने के लिए शुल्क आरोपित कर सकता है। चलिए अगले क्वेश्चन से चलते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, रिक्त स्थान के पूर्त करना है। अधिकार कर्तव्यों को बाधित करते हैं, को अनुदेशित करते हैं, में निहित है, का विरोध करते हैं। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर, इसका सही आंसर होगा आपका अधिकार कर्तव्यों को अनुदेशित करते हैं। इसका बी आंसर सही होगा। चलिए व्याख्या है, संविधान और विधि द्वारा प्रदत्त अधिकारों की सीमा में ही हमें अपने कर्तव्यों का पालन करना होता है, अतः अधिकार कर्तव्यों को अनुदेशित करते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। मूल अधिकारों से संबंधित विवाद संबंध विवाद निम्नलिखित में से कौन सा है? मूल अधिकारों से संबंधित विवाद इनमें से कौन सा है? गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य उन्नीस सौ सड़सठ, पश्चिम बंगाल बनाम भारत संघ उन्नीस सौ तिरसठ, शर्मा बनाम कृष्ण उन्नीस सौ उनसठ, बम्बई राज्य बनाम बलसारा उन्नीस सौ इक्यावन। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा आपका गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य उन्नीस सौ सड़सठ, यानी ऑप्शन ए आपका सही हुआ। गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य विवाद उन्नीस सौ सड़सठ मूल अधिकारों से संबंधित है। इसमें सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय दिया कि संसद मौलिक अधिकारों से संशोधन नहीं कर सकती है। केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य विवाद उन्नीस सौ तिहत्तर में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि संसद मूल ढांचे का उल्लंघन किए बिना मौलिक अधिकारों में संशोधन कर सकती है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मूल अधिकार विदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं है? विधि के समक्ष समता, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा आपका बी नंबर, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार, या ये विदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं है। चलिए व्याख्या देखते हैं।
भारत में अधिकांश मूल अधिकार विदेशी नागरिकों को भी प्राप्त है, जैसे विधि के समक्ष समता अनुच्छेद चौदह, अपराधों के लिए दोष सिद्ध के संबंध में संरक्षण अनुच्छेद बीस, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद इक्कीस, शोषण के विरुद्ध अधिकार अनुच्छेद तेईस और चौबीस और धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस और अट्ठाईस। परंतु कुछ मूल अधिकार जैसे अनुच्छेद पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस और तीस विदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं है। चलिए अगला प्रश्न है आपका, अल्पसंख्यकों के हितों के लिए अल्पसंख्यकों के हितों की सुरक्षा पर किस अनुच्छेद में प्रावधान किया गया है? अनुच्छेद चौदह, अनुच्छेद उन्नीस, अनुच्छेद उनतीस, अनुच्छेद बत्तीस। तो इसका सही आंसर क्या होगा आपका? इसका सही आंसर होगा आपका अनुच्छेद उनतीस। अल्पसंख्यकों के हितों की सुरक्षा का प्रावधान किस अनुच्छेद में दिया किया गया है? अनुच्छेद उनतीस में। चलिए व्याख्या देखते हैं। संविधान के अनुच्छेद उनतीस में अल्पसंख्यक वर्गों के हितों के संरक्षण का प्रावधान किया गया है, जिसके अनुसार भारत के राज्य क्षेत्र में या उसके किसी भाग के निवासी या नागरिकों को अपनी भाषा, लिपि या संस्कृति को बनाए रखने का अधिकार होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, बंधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम संसद ने किस वर्ष पारित किया गया था? उन्नीस सौ इकहत्तर में, उन्नीस सौ छिहत्तर में, उन्नीस सौ उन्यासी में, उन्नीस सौ इक्यासी में। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा आपका उन्नीस सौ छिहत्तर में। बंधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम संसद ने किस वर्ष पारित किया? उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में। चलिए व्याख्या देखते हैं। संविधान के अनुच्छेद तेईस मानव के दुर्व्यापार एवं बलात् श्रम का प्रतिषेध करता है, जिसे बंधुआ मजदूरी उन्मूलन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा लागू किया गया। इस कानून के अंतर्गत बिना भुगतान किए मजदूरी कराना गैर कानूनी घोषित कर दिया गया। अनुच्छेद पैंतीस क के दो के अनुसार भारत ओ सॉरी संसद ऐसे कार्यों के लिए जो भाग तीन के अधीन अपराध घोषित किए गए हैं, दंड विहित करने के लिए कानून बना सकती है। चलिए अगला प्रश्न है आपका, मंडल आयोग द्वारा अपनी रिपोर्ट किस वर्ष प्रस्तुत की गई? उन्नीस सौ नब्बे में, उन्नीस सौ तिरासी में, उन्नीस सौ अस्सी में, उन्नीस सौ सतहत्तर में। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा आपका उन्नीस सौ अस्सी में। मंडल आयोग द्वारा अपनी रिपोर्ट किस वर्ष प्रस्तुत की गई? उन्नीस सौ अस्सी में। व्याख्या देखते हैं इसकी।
सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों की स्थिति जानने के लिए 20 नवंबर उन्नीस सौ अठहत्तर को मोरारजी देसाई की सरकार ने बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री वीपी मंडल यानी बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल की अध्यक्षता में पिछड़ा वर्ग आयोग के के गठन की घोषणा की। इस आयोग ने रिपोर्ट 12 दिसंबर 1980 को प्रस्तुत करते हुए पिछड़े वर्गों के लिए 27 प्रतिशत आरक्षण की सिफारिश की। चलिए अगला प्रश्न है आपका। अगला प्रश्न है, भारत के भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत सशस्त्र बलों के सदस्यों के मौलिक अधिकारों को विशेष रूप से प्रतिबंधित किया जा सकता है? अनुच्छेद 21, अनुच्छेद 25, अनुच्छेद 33, अनुच्छेद 19। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा आपका अनुच्छेद 33। चलिए व्याख्या देखते हैं। संविधान के अनुच्छेद 33 संसद को यह शक्ति प्रदान करता है कि वह सशस्त्र बलों, खुफिया एजेंसियों एवं लोक व्यवस्था बनाए रखने वाले सुरक्षा बलों के मूल अधिकारों को सीमित करने वाली विधियां बना सकती है। चलिए अगला प्रश्न है आपका, मौलिक अधिकार निलंबित किए जा सकते हैं किसके द्वारा? राज्यपाल द्वारा, राष्ट्रपति द्वारा, विधि मंत्री द्वारा, प्रधानमंत्री द्वारा। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा आपका मौलिक मौलिक अधिकार निलंबित किए जा सकते हैं किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा। चलिए व्याख्या देखते हैं। आपातकाल के दौरान मूल अधिकारों का निलंबन दो प्रकार से होता है। अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन के अनुसार जब युद्ध या बाह्य आक्रमण के कारण भारत अथवा उसके किसी क्षेत्र में आपातकाल प्रभावी हो, अनुच्छेद 19 में उल्लिखित मूल अधिकार स्वतः निलंबित हो जाते हैं। अनुच्छेद तीन सौ उनसठ में राष्ट्रपति को यह अधिकार प्रदान किया गया है कि वह आपातकाल के समय में अनुच्छेद 20 व 21 को छोड़कर अन्य किसी मूल अधिकार के प्रवर्तन को निलंबित कर सकता है। चलिए अगला प्रश्न है। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किसको संविधान द्वारा मौलिक अधिकारों के संरक्षण की शक्ति प्रदान की गई है? भारत के सभी न्यायालयों को, संसद को, राष्ट्रपति को, सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालयों को। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालय को, यानी ऑप्शन डी आपका सही आंसर होगा। चलिए व्याख्या देखते हैं।
भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार के उल्लंघन के विरुद्ध अनुच्छेद 32 के अंतर्गत संवैधानिक उपचारों का अधिकार प्रदान किया गया। अनुच्छेद 32 के द्वारा नागरिकों के मौलिक अधिकार के संरक्षण की शक्ति उच्चतम न्यायालय को प्राप्त है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इस अनुच्छेद को भारतीय संविधान का हृदय एवं आत्मा कहा है। जहां अनुच्छेद 32 के अंतर्गत उच्चतम न्यायालय की रिट अधिकारिता केवल मूल अधिकारों के उल्लंघन के मामलों तक सीमित है, वहीं अनुच्छेद 226 के अंतर्गत उच्च न्यायालयों की अधिकारिता में मूल अधिकारों के उल्लंघन के साथ साथ अन्य विषय भी सम्मिलित है। न्यायालय पांच प्रकार की रिट जारी करती है: बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, अधिकार परीक्षा, उत्प्रेषण रिट। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी रिट व्यक्तिगत स्वतंत्रता का बुलवर्क है? कौन सा है? परमादेश, बंदी प्रत्यक्षीकरण, अधिकार परीक्षा, उत्प्रेषण। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा आपका अधिकार परीक्षा। चलिए व्याख्या देखते हैं। बंदी प्रत्यक्षीकरण का अर्थ है परमादेश सॉरी व्यक्ति को सर सशरीर प्रस्तुत करो। इस रिट के द्वारा उच्चतम न्यायालय अनुच्छेद 32 एवं न्यायालय अनुच्छेद 226 के द्वारा किसी अवैध रूप से निरुद्ध व्यक्ति को छोड़ने के लिए आदेश जारी कर सकता है। बंदी प्रत्यक्षीकरण को व्यक्तिगत स्वतंत्रता का बुलवर्क कहते हैं। चलिए अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा एक सत्य है? इनमें से एक सत्य है, बाकी तीन गलत है, तो वह कौन सा है? भारतीय संविधान में मूल अधिकारों को शामिल करने के लिए नेहरू रिपोर्ट 1928 ने समर्थन किया था। भारत सरकार अधिनियम 1935 ने मूल अधिकारों को प्रश्रय दिया था। अगस्त प्रस्ताव 1940 में मूल अधिकार शामिल किए गए थे। क्रिप्स मिशन 1942 में मूल अधिकारों का प्रश्रय दिया था। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा आपका ए नंबर, यही आपका सही है। भारतीय संविधान में मूल अधिकारों को शामिल करने के लिए नेहरू रिपोर्ट 1928 ने समर्थन किया था। यही आपका ए नंबर सही होगा। चलिए व्याख्या देखते हैं। भारतीय संविधान में मूल अधिकारों को सम्मिलित करने का समर्थन मोतीलाल नेहरू द्वारा नेहरू रिपोर्ट सन 1928 के माध्यम से किया गया था। चलिए अगला प्रश्न है। अगला प्रश्न है आपका, निवारक नजरबंदी के अंतर्गत किसी व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए कितने दिनों तक बंदी बनाया जा सकता है? एक माह, तीन माह, छह माह, नौ माह। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा आपका तीन माह। तीन माह तक बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाया जा सकता है।
चलिए व्याख्या देखते हैं। संविधान के अनुच्छेद बाईस चार के अंतर्गत निवारक नज़रबंदी का प्रावधान किया गया है। इसके अनुसार किसी व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए तीन माह तक बंदी बनाया जा सकता है, परंतु यदि किसी व्यक्ति को इससे अधिक समय तक नज़रबंदी में रखना हो तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की अध्यक्षता वाली समिति की अनुशंसा आवश्यक होगी। चलिए अगला प्रश्न है आपका। अगला प्रश्न है, उच्चतम न्यायालय के अनुसार निजी भवनों के ऊपर राष्ट्रीय ध्वज को फहराना संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत सम्मिलित किया गया है? उच्चतम न्यायालय के अनुसार निजी भवनों के ऊपर राष्ट्रीय ध्वज को फहराना संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत सम्मिलित किया गया है? अनुच्छेद चौदह, अनुच्छेद उन्नीस एक क, अनुच्छेद इक्कीस, अनुच्छेद पच्चीस। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा अनुच्छेद उन्नीस एक क के अनुसार। चलिए व्याख्या देखते हैं। नवीन जिंदल बनाम भारत संघ 2004 ईस्वी मामले में उच्चतम न्यायालय ने निर्णय दिया कि निजी भवनों के ऊपर राष्ट्रीय ध्वज फहराना संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक क में वर्णित अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अंतर्गत प्रत्येक नागरिक का मौलिक अधिकार है। चलिए, तो ये हुए आपके संविधान के 40 महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, लाइक भी करिए तथा लोगों के पास शेयर भी करिए, जिससे हम मोटिवेशन हो और भी इससे भी अच्छा वीडियो लाएं। तो तब तक के लिए चलिए अब अगले पार्ट में आपसे मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।